इस रुपा जी गेहों की बात करें तो अब ऐसी ख़बरे निकल के सामने आई है तुर्की है तुर्की भी अब भारत से गेहों का आयात करेगा इस पर बजार के विशलेशकों का कहना है कि अगर तुर्की भी भारत से ऐसे समय में आयात करता है तो भारत में गेहों की जो कीमते हैं उनमें और जाद बढ़ोतरी हो जाएगी रूपजी आयात निर्यात हो रहा है अच्छी बात है लेकिन इसके साथ साथ देखने की जो घरेलू कीमते हैं वो भी लगातर बढ़ती जा रहे हैं लेकिन अगर ऐसे कुछ कंफर्म होता है तो इरूपजी गेहों का जो बजार है वो कितना परवावित होगा और अच्छी क्वालिटी का जो गेहों है वो भी 2600 के आसपास ससेन होता हुआ दिखाई दे रहा है और नीचे में 2200-2300 का लेवल है तो मेरे इसाब से बहुत टाइम के बार हमने देखा है कि गेहों के अंदर एक अच्छी तेजी बनती ही नजर आ रही है तो फिलाल के लिए यहां पर भी प्रोडक्शन अच्छा खाता है और इस वज़े से एक्पोर्ट अगर पिकप हो रहे हैं तो कहीं ना कहीं फार्मर्स के लिए अच्छी चीज़ है कि अब उनको प्राइस हो कि अभी फार्मर्स में भी काफी गेहों जो है वो रोका हुआ है और अभी भी यहां पर इस्पेक्टेड है कि अठाई सो से तीन हुजार प्रती कुंटल तक भाव जा सकता है तो मुझे नहीं लगता कि जब तक देखिए तीन हजार तक सकते मार्केट जो है वो एक्पेक्टेड है कि हो सकती है अगर उसके उपर जाता है तो थोड़ा किंता का विशा हो सकता है एक सरकार के लिए और फिर हो सकता है कि कोई डिसीजन लिया जाए अभी के लिए मार्केट जेज रहेंगे और एक्पोर्ट डिमांड बढ़ती रहेगी जिस्टे सलते हम एस्पेक्टर रहें कि यह जो हो सकता है जी कि अभी defenses है 1530 नब कि जुझे कि यह जमें छिखले इन के स्प्राइ legitimatelyो हो सकता है